नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आप सभी को मालूम है कि संघ लोक सेवा आयोग ने आईएएस 2021 की परीक्षा के लिए तिथियों को घोषित कर दिया है। ऐसे में अब से सिर्फ आठ माह का ही समय आपके पास तैयारी के लिए सुरक्षित है। सिविल सेवा परीक्षा में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों ही लिहाज से सामान्य अध्ययन एक बड़ी चुनौती होता है। इसी चुनौती का सामना करने के लिए श्रेष्ठ व अनुभवी शिक्षकों की टीम के साथ TARGET with Alok इंस्टीट्यूट में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच 10 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है। आपकी पूरी तैयारी करवाने के लिए इस बैच की अवधि आठ महीने होगी। हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता को भी विकसित करते हैं, ताकि बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को तैयार किया जा सके। आलोक सर के कुशल निर्देशन में 1125 घंटे की कक्षा सटीक रणनीति के साथ देश के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों की टीम एक मंच पर बहुत ही न्यूनतम शुल्क में। हमारे कक्षा कार्यक्रम में प्रारंभिक परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं सीसेट और मुख्य परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं निबंध शामिल है। यहाँ आपको मिलेगा प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का विस्तृत कवरेज, सभी टॉपिक अंतर विषयक समझ के साथ मुख्य परीक्षा के लिए लाइव कक्षाएं, एनिमेशन और पावर पॉइंट तकनीक के साथ प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित एवं सारगर्भित नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का संपूर्ण कार्यक्रम, लेखन शैली के लिए विशेषीकृत सत्र, अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएं। तो ज्वाइन करिए आलोक सर के कुशल निर्देशन में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच। हमारे कार्यक्रम से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। और अब खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आज की हेडलाइंस पर एक नज़र। बैंकिंग धोखाधड़ी में ई-सिम के बढ़ते प्रयोग से साइबर सुरक्षा तंत्र पर उठ रहे सवाल, ई बात व जागरूकता कार्यक्रमों से आरबीआई कर रहा लोगों को सतर्क। NITI Aayog ने जारी किया निर्यात तत्परता सूचकांक 2020, गुजरात रहा शीर्ष पर, देश में 241 अमेरिकी डॉलर है प्रति व्यक्ति निर्यात। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। बैंकिंग धोखाधड़ी के मामले में E-SIM का दुरुपयोग होने से एक बार फिर इंटरनेट और साइबर सुरक्षा तंत्र पर सवाल उठने लगे हैं। दरअसल हाल ही में हरियाणा पुलिस ने 300 से ज़्यादा बैंक खातों से जुड़ी एक बहुराज्यीय बैंक धोखाधड़ी के मामले में E-SIM के प्रयोग की बात माना है। इस प्रकार के मामले पंजाब, हरियाणा, बिहार, पश्चिम बंगाल और झारखंड से संबंधित हैं।
ऐसे मामलों में देखा गया है कि आरोपियों ने बैंक खातों से पैसे निकालने के लिए E-SIM का प्रयोग किया। इसमें अपराधी खाता धारकों के मोबाइल नंबर प्राप्त करके बैंक खाते में लॉग इन का प्रयास करते हैं। जैसे ही ओटीपी यानी वन टाइम पासवर्ड भेजने का संकेत प्राप्त होता है तो वे उस नंबर पर कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव बनकर संबंधित व्यक्ति को सिम कार्ड अपग्रेड करने या उसकी पहचान से जुड़ी जानकारी जानने के लिए फ़ोन करते हैं। इन जानकारियों को हासिल करने के बाद अपराधी खाता धारक को एक ईमेल भेजते हैं और इस मेल को आधिकारिक ग्राहक सेवा नंबर पर भेजना होता है। इस प्रक्रिया से खाता धारक के फ़ोन नंबर को अपराधी अपनी मेल आईडी से जोड़ पाते हैं और खाता धारक के सिम को E-SIM में बदलने के लिए आधिकारिक आवेदन कर पाते हैं। जैसे ही यह सारी प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो अपराधियों की खाता धारक के नंबर से जुड़ी सभी सेवाओं तक पहुँच हो जाती है। आपको बता दें कि E-SIM और पारंपरिक सिम में अंतर होता है। E-SIM का पूरा नाम एम्बेडेड सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल होता है, इसीलिए इसे एम्बेडेड सिम के नाम से भी जाना जाता है। E-SIM को फ़ोन निर्माता द्वारा फ़ोन में ही स्थापित कर दिया जाता है। इस सिम का उपयोग स्मार्ट वॉच जैसे छोटे उपकरणों में किया जाता है। आरबीआई ने कहा, वित्तीय वर्ष 2019-20 में इंटरनेट से जुड़े बैंक धोखाधड़ी के मामलों में बीते साल की तुलना में दोगुने से ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। इस समस्या से निपटने के लिए आरबीआई इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग जागरूकता और प्रशिक्षण या ई बात यानी electronic banking awareness and training कार्यक्रम के माध्यम से जागरूकता बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। इसके अलावा आरबीआई द्वारा पिन, ओटीपी, पासवर्ड आदि को साझा करने से बचने के लिए जागरूकता अभियानों को आयोजित किया जा रहा है। 26 अगस्त 2020 को सरकार के प्रमुख थिंक टैंक NITI Aayog ने इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस के साथ मिलकर निर्यात तत्परता सूचकांक 2020 जारी किया। इस सूचकांक में जहां गुजरात शीर्ष पर है तो वहीं महाराष्ट्र और तमिलनाडु क्रमशः दूसरे और तीसरे पायदान पर रहे। NITI Aayog द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक देश के छह तटीय राज्य मसलन गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ओडिशा, कर्नाटक और केरल शीर्ष दस राज्यों में अपना स्थान बनाने में सफल रहे। आपको बता दें कि NITI Aayog की निर्यात तत्परता सूचकांक से पता चलता है कि किस राज्य में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए कितनी सुविधाएँ उपलब्ध हैं। इस इंडेक्स के मुताबिक अन्य लिहाज से राज्यवार नजर डाला जाए तो पर्वतीय राज्यों में उत्तराखंड शीर्ष पर रहा तो त्रिपुरा और हिमाचल प्रदेश भी दूसरे और तीसरे स्थान पर नजर आए। भूमि से घिरे राज्यों में जहां राजस्थान शीर्ष पर रहा तो इसी लिहाज से दूसरे और तीसरे स्थान पर तेलंगाना और हरियाणा रहे।
केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली शीर्ष पर काबिज रहा तो गोवा और चंडीगढ़ भी दूसरे और तीसरे पायदान पर नजर आए। मैदानी इलाके के छत्तीसगढ़ और झारखंड की तारीफ की गई, जहां निर्यात को बढ़ावा देने के लिए तमाम कदम उठाए गए। NITI Aayog ने समान रूप से सामाजिक और आर्थिक चुनौतियों का सामना कर रहे राज्यों के लिए सुझाव दिया कि ऐसे राज्य छत्तीसगढ़ और झारखंड की तरह कदम उठा सकते हैं। गौरतलब है कि निर्यात तत्परता सूचकांक में NITI Aayog ने राज्यों को चार महत्वपूर्ण मानदंडों के आधार पर रैंकिंग दी है। मसलन निर्यात को लेकर राज्यों की नीति, व्यावसायिक अनुकूलता, निर्यात से जुड़ा पूरा तंत्र और निर्यात क्षेत्र में उनका प्रदर्शन कैसा रहा। इस मौके पर NITI Aayog के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने कहा कि निर्यात आत्मनिर्भर भारत का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस लिहाज से देश को जीडीपी और विश्व व्यापार में निर्यात हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए प्रयास करना होगा। उन्होंने आगे कहा कि हम सभी मिलकर आने वाले वर्षों में विश्व व्यापार में भारत की हिस्सेदारी दुगुनी करने का प्रयास करेंगे। श्री राजीव कुमार ने कहा कि भारत का प्रति व्यक्ति निर्यात 241 अमेरिकी डॉलर है, जबकि यह आंकड़ा दक्षिण कोरिया में 11,900 अमेरिकी डॉलर और चीन में 18,000 डॉलर है। इस सूचकांक और रिपोर्ट के संदर्भ में NITI Aayog के सीईओ अमिताभ कांत ने कहा कि दीर्घावधि में आर्थिक विकास के लिए निर्यात में तेज वृद्धि बेहद अहम है। उन्होंने कहा कि भारत का वस्तु निर्यात साल 2016-17 में 275.9 अरब डॉलर से बढ़कर 2017-18 में 303.5 अरब डॉलर पहुंच गया। उन्होंने माना कि चालू वित्त वर्ष के दौरान कोविड 19 के कारण देश के निर्यात कारोबार पर काफी बुरा असर पड़ा है। गौरतलब है कि भारत में राज्यों की निर्यात तत्परता का मूल्यांकन करने के लिए निर्यात तत्परता सूचकांक के निर्माण का विचार सबसे पहले साल 2019 में NITI Aayog के समक्ष आया था। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नजर। भारतीय लोक कला को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड यानी एनएफएल ने नोएडा के अपने कारपोरेट कार्यालय की बाहरी दीवारों पर महाराष्ट्र की प्रसिद्ध वारली पेंटिंग प्रदर्शित की है। गौरतलब है कि वारली पेंटिंग की उत्पत्ति महाराष्ट्र में हुई और यह उत्तरी सह्याद्रि में व्यापक रूप से वारली जनजाति द्वारा बनाई जाती है। वारली पेंटिंग के मुख्य आकर्षण उसके प्राकृतिक तत्व होते हैं। इस पेंटिंग को बनाने में चावल का पेस्ट, गोंद और जल के मिश्रण का उपयोग किया जाता है। इस पेंटिंग में ज्यामितीय आकृति जैसे वृत्त, त्रिभुज और वर्ग का उपयोग किया जाता है। साथ ही इस पेंटिंग में सांस्कृतिक झलक भी दिखाई देती है। वारली चित्रकारी मनुष्य और प्रकृति के बीच घनिष्ठ संबंधों को दर्शाने का एक सबसे बेहतरीन नमूना है।
Inspire faculty fellowship प्राप्त करने वाले वैज्ञानिक सूक्ष्म शैवाल से कम लागत वाले Biodiesel का विकास कर रहे हैं। विश्व भर में तेजी से कम हो रहे पेट्रोलियम ईंधन को देखते हुए तिरुचिरापल्ली स्थित आईआईटी शोधकर्ताओं ने नवीकरणीय एवं सतत स्रोतों से वैकल्पिक ईंधन की खोज शुरू कर दिया है। इसके लिए जैव ईंधन के उत्पादन के लिए सूक्ष्म शैवाल के उपयोग को बढ़ावा देने पर पूरा जोर है। आर्थिक तौर पर Biodiesel उत्पादन के लिए समुद्री सूक्ष्म शैवाल में ट्राइसिल ग्लिसरॉल को बढ़ाने की तकनीक पर जोर देने के लिए भारत सरकार ने इनोवेशन इन साइंस पर सपोर्ट फॉर इंस्पायर्ड रिसर्च यानी INSPIRE को चुना है। इस सूक्ष्म शैवाल से कम लागत वाले Biodiesel के निर्माण संबंधी शोध को Chemosphere नामक पत्रिका में प्रकाशित किया गया। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी ICMR ने लोगों में कोरोना एंटीबॉडी की उपस्थिति का पता लगाने के लिए सीरो सर्वेक्षण कराने के लिए सरकार से सिफारिश किया है। हाल ही में महानगरों में किए गए इस तरह के सर्वेक्षण कोरोना वायरस की गतिविधियों और उसकी संरचना को समझने में लाभदायक साबित हुआ है। सीरो सर्वेक्षण में लोगों के ब्लड सैंपल की जांच करके किसी आबादी में या समुदाय में ऐसे लोगों की पहचान की जाती है जिसमें किसी संक्रामक रोग के खिलाफ एंटीबॉडी यानी उस रोग से लड़ने की क्षमता विकसित हो जाती है। यह शरीर के वर्तमान संक्रमण का पता लगाने में काम नहीं आता, बल्कि यह पूर्व में हुए संक्रमण का पता लगाने का काम करता है। हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई के सात नए प्रशासनिक सर्कल की स्थापना को केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय से मंजूरी मिली। प्राचीन स्मारकों और राष्ट्रीय धरोहर के प्रबंधन में सुधार के लिए यह फैसला लिया गया। इससे पहले देश भर में 29 एएसआई सर्कल थे। नवस्थापित ये सात सर्कल मध्य प्रदेश के जबलपुर, तमिलनाडु के त्रिची, उत्तर प्रदेश के झांसी और मेरठ, कर्नाटक के हम्पी, पश्चिम बंगाल के रायगंज और गुजरात के राजकोट में बनाए गए हैं। गौरतलब है कि तमिलनाडु पहले से ही एएसआई का चेन्नई सर्कल था, फिर भी तमिलनाडु जैसे राज्य में जहां चोल साम्राज्य का महान इतिहास मौजूद है, वहीं हजारों बृहद मंदिरों का धरोहर भी है। चेन्नई सर्कल के साथ त्रिची को नया सर्कल बना दिया गया है, जो तमिलनाडु जैसे बृहद राज्य में भौगोलिक असुविधा को समाप्त करेगा। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में झांसी और मेरठ को आगरा व लखनऊ के साथ दो नए सर्कल घोषित किए गए। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के लिए भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने बच्चों, व्यक्तियों एवं संस्थाओं के लिए आवेदन आमंत्रित किया है। गौरतलब है कि यह पुरस्कार दो श्रेणियों, बाल शांति पुरस्कार और बाल कल्याण पुरस्कार में प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना देश के मेधावी बच्चों, व्यक्तियों और संस्थाओं को सम्मानित करने के लिए किया गया है।
राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक वर्ष अगस्त के प्रथम सप्ताह में यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। आपको बताते चलें कि बाल शांति पुरस्कार के विजेता 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस की परेड में हिस्सा लेते हैं। जापानी प्रधानमंत्री शिंजो आबे स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए इस्तीफे की बात कही। दरअसल शिंजो आबे कई सालों से अल्सरेटिव कोलाइटिस की समस्या से परेशान हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि हाल में उनकी स्थिति ज़्यादा बिगड़ गई। आबे का कार्यकाल सितंबर 2021 में खत्म होने वाला था। शिंजो आबे जापान के सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहने का रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। अल्सरेटिव कोलाइटिस बड़ी आंत की एक गंभीर बीमारी है, जिसमें आंत की अंदरूनी परत में सूजन और जलन होती है। इसके चलते पेट संबंधी बीमारियां और फिर पाचन तंत्र भी बिगड़ जाता है। सही समय पर इलाज न होने से कोलोरेक्टल या मलनाली कैंसर होने की भी संभावना होती है। Shinzo Abe Liberal Democratic Party के मोरी गुट के सदस्य हैं। इस गुट का नेतृत्व पूर्व प्रधानमंत्री योशिरो मोरी करते थे। शिंजो आबे को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनकी सरकार की आर्थिक नीतियों के लिए जाना जाता है। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।